किसी ने बड़ी कमाल की बात लिखी है साथियों कि सफल रिश्तों के बस यही उसूल हैं, बातें भूलिए जो फिजूल है। नमस्कार, जय हिंद साथियों। Reet 2021 तू सामाजिक अध्ययन की जो हम मैराथन टेस्ट सीरीज चला रहे हैं, 48 नंबर की सीरीज है आज। भारतीय संविधान व लोकतंत्र, यहाँ से प्रश्नों का संकलन किया जा रहा है। वीडियो को लाइक कर दें, भूल जाते हैं आप, शेयर कर दें सभी ग्रुप में अभी, और पहली बार देख रहे हैं ये वीडियो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लेना आप। प्रारंभ करते हैं सवालों को। पहला सवाल, वर्तमान में राष्ट्रीय मानवाधिकार के अध्यक्ष हैं रंगनाथ मिश्र, एच एल दत्तू, प्रकाश टाटिया, इनमें से कोई नहीं। क्या उत्तर हो जाएगा? वर्तमान में जो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग है उसके अध्यक्ष कौन है? ब एच एल दत्तू साहब। ठीक है, व्याख्या देख लीजिए। राष्ट्रीय मानवाधिकार के प्रथम जो अध्यक्ष थे वो थे रंगनाथ मिश्र। प्रथम अध्यक्ष की बात आए तो रंगनाथ मिश्र साहब। अभी कौन है? एच एल दत्तू साहब। और राजस्थान के अंदर बात आए मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष की तो वो हैं प्रकाश टाटिया साहब। अगला देखिए, दूसरा सवाल है, भारत में पहली बार मौलिक अधिकारों की मांग किसने की थी? पहली बार मौलिक अधिकारों की मांग किसने की थी? मोतीलाल नेहरू ने, बाल गंगाधर तिलक साहब ने, पंडित नेहरू साहब ने, महात्मा गांधी जी ने। क्या उत्तर हो जाएगा? उत्तर हो जाएगा यहाँ पर अपना ब बाल गंगाधर तिलक साहब ने भारत में पहली बार मौलिक अधिकारों की मांग की थी। व्याख्या देखिए, यहाँ से भी सवाल बनाए जा सकते हैं और बनते आए हैं। इन्होंने स्वराज्य विधेयक अठारह सौ पचानवे ईस्वी में मांग रखी थी। किसकी? सबसे पहले मौलिक अधिकारों की। तिलक साहब ने किसमें? पिचानवे में स्वराज्य विधेयक में। और पहली बार मौलिक अधिकारों का जो वर्णन है वो मोतीलाल नेहरू की नेहरू रिपोर्ट 1928 में देखने को मिलता है। तिलक साहब के बाद में एनी बेसेंट के नेतृत्व में गृह स्वराज्य बिल, होम रूल बिल के तहत मौलिक अधिकारों की मांग रखी गई उनके बाद में। और एनी बेसेंट का दूसरा नाम जो है मैडम टोमनटोन था। ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष थी। तो पूछ लिया जाए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला कौन थी तो इनका नाम आ जाएगा। अगला सवाल देखिए, अंबेडकर साहब ने किस भाग को सर्वाधिक प्रकाशमान व आलोकित भाग बताया था? सर्वाधिक प्रकाशमान और आलोकित भाग, भाग एक, भाग दो, भाग तीन या फिर भाग चार।
और प्रकाशमान क्यों बताया था? क्योंकि संविधान सभा ने इस पर 38 दिन तक विचार किया था। तो बताइए वो कौन सा भाग था? क्या उत्तर हो जाएगा? भाग तीन था वो। अगला सवाल देखिए, मौलिक अधिकारों की प्रकृति होती है नकारात्मक, सकारात्मक, दोनों, इनमें से कोई नहीं। उत्तर हो जाएगा ए। मौलिक अधिकारों की जो प्रकृति होती है वो नकारात्मक होती है, परंतु ये वाद योग्य होते हैं। अगला सवाल है, कौन सा अनुच्छेद आपातकाल में सबसे पहले निलंबित होता है? पंद्रह, सोलह, अठारह या फिर उन्नीस? उत्तर हो जाएगा अपना द, उन्नीस। उन्नीस अनुच्छेद जो है वो आपातकाल में सबसे पहले निलंबित होता है। साथ ही साथ अनुच्छेद बीस और इक्कीस मौलिक अधिकार हैं, वो मौलिक अधिकार हैं जो आपातकाल में भी निलंबित नहीं होते हैं। अगला सवाल है, मूल संविधान में मौलिक अधिकारों की संख्या थी छः, सात, आठ, नौ। क्या उत्तर हो जाएगा? उत्तर हो जाएगा ब। मौलिक अधिकारों की संख्या कितनी थी? सात थी। लेकिन चवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा 1978 में संपत्ति के मौलिक अधिकार को सूची से अलग कर दिया तथा इस अधिकार को 300 क, पिछली सीरीज में सवाल पूछा था, 300 क के तहत विधिक या कानूनी अधिकार बना दिया गया। इससे पहले यह अधिकार अनुच्छेद 31 में था। ये सवाल आरटेट 2011 Reet 2016 में भी आया हुआ है। मिलान करना है आपको, एक तरफ मौलिक अधिकार है, दूसरी तरफ उनके अनुच्छेद कि किस अनुच्छेद में कौन सा मौलिक अधिकार वर्णित है। तो आप मिलान कर लीजिए, फिर मैं बता देता हूं आपको। तो सही उत्तर हो जाएगा ये सभी सुमेलित है। समानता का जो अधिकार मिलता है हमें वो अनुच्छेद चौदह से अठारह के बीच में, स्वतंत्रता का अधिकार उन्नीस से बाईस, शोषण के विरुद्ध अधिकार तेईस चौबीस, धार्मिक स्वतंत्रता अधिकार पच्चीस से अट्ठाईस, शिक्षा एवं संस्कृति का अधिकार उनतीस तीस और संवैधानिक उपचारों का अधिकार बत्तीस से पैंतीस। ठीक है, अगला देखिए, सैन्य अधिकार वर्णित अनुच्छेद है। सैन्य अधिकार वर्णित अनुच्छेद है तैंतीस, चौंतीस, पैंतीस या फिर सभी।
क्या उत्तर हो जाएगा? द सभी। अनुच्छेद 33, 34 और 35 इनके अंदर सैन्य अधिकार है जो वो वर्णित किए गए हैं। अगला सवाल है, मौलिक अधिकार 12 से 35 तक वर्णित है, इनमें नागरिकों के अधिकार किस अनुच्छेद से शुरू होते हैं? 12 से 35 तक तो वर्णित है मौलिक अधिकार, लेकिन जो नागरिकों के वास्तव में जो अधिकार है वो किस अनुच्छेद से प्रारंभ होते हैं? अनुच्छेद 14 से, अनुच्छेद 15 से, अनुच्छेद 21 से, अनुच्छेद 25 से। बताइए क्या उत्तर हो जाएगा? उत्तर हो जाएगा ए, अनुच्छेद 14 से। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। विधि के समक्ष समानता से संबंधित अनुच्छेद है 14, 15, 16, 17। बताइए साहब कौन सा है? तो यहां पर अपना उत्तर हो जाएगा ए, विधि के समक्ष समानता 14, जो हमने पहले देखा था समानता के अधिकार ऊपर मौलिक अधिकार देखे थे, वहां पर 14 से शुरुआत होती है। अगला है, इसमें व्याख्या है, यह ब्रिटेन से लिया गया है। इस अनुच्छेद का वर्णन अनुच्छेद उनतालीस ए में मिलता है, जहां गरीबों हेतु निःशुल्क वकील की बात है जो कही गई है। ठीक है, और विधि का जो समान संरक्षण है वो यूएसए से लिया गया है। साथियों, ये थे कुछ महत्वपूर्ण सवाल आज की सीरीज में। कैसे लगे कमेंट करके बताइएगा। लाइक नहीं किया तो कर दीजिए। पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी क्लिक कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं।